कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था आप सुनेंगे तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े-बड़े पत्थर उठाकर समुदर भी डाल गई थी राम सेतु का न वो पानी में जाती फिर किनारे पर आती रेत में लोट जाती थी फिर राम सेतु के पत्थरों की और फिर भागती फिर से पानी में जाती फिर रेत में फिर पत्थरों के राम जी को अश्चरे हुआ कि यह हो क्या रहा है वो गिलैरी के पास गए पूछा तुम गिलैरी कर क् गिलेरी ने जवाब दिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती हूं उस पर रेत लपिटती हूं और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं उसको भरती हूं राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही हूं आज बारी हमारी है आयोध्या में हमारे शरीराम के भव्य मंदर का निर्मान शुरू हो चुका है हम मैंसे कुछ वानर बने कुछ गिलेरियां बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार योगदान दे कर एतिहासिक भव्य राम मंदर बनाने में साज़ेदार बने मैं खुद करता हूँ शुरूबात मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुड़ेंगे ताकि आने वाली पीडियां को इस भव्य मंदर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे जैशुरी राद